G20 Shikhar Sammelan 2023 का आयोजन हमारे प्यारे भारत में हो रहा है और इस बार भारत ने पूरे वर्ल्ड के राष्ट्राध्यक्ष को भारत में इकट्ठा कर यह साबित कर दिया है, भारत अब वर्ल्ड का सुपर पावर बनने की राह पर आ गया है। तो फ्रेंड्स, आज हमें गर्व महसूस करना चाहिए कि हम उस भारत में रह रहे हैं जो कुछ ही सालों में वर्ल्ड लीडर बन जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आप सब भी भारत को इतना आगे बढ़ता हुआ देखकर प्राउड फील कर रहे हो तो कॉमेंट बॉक्स में जय हिंद ज़रूर लिखें। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आप सभी के लिए G20 शिखर सम्मेलन 2023 से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, G20 शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? फिर इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है कि जो G20 summit है 2023 का, इसे किस कंट्री ने होस्ट किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, भारत। हमारे प्यारे भारत ने फ्रेंड्स G20 शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी करी है, यानी कि हमारे देश में G20 शिखर सम्मेलन 2023 हो रहा है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें डेट की, डेट काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कब से कब तक आयोजन हुआ इसका? 9 सितंबर 2023 से लेकर 10 सितंबर 2023 तक इसका आयोजन किया गया। कहाँ पर? भारत की राजधानी नई दिल्ली में। डिटेल में हम क्वेश्चन को समझते हैं। इस सम्मेलन की अध्यक्षता करी है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। और अगर आपसे एग्जाम में ये पूछ लें, बताओ कि जो G20 शिखर सम्मेलन 2023 है, इसका लोगो क्या है? इसका लोगो है खिलता हुआ कमल। और एडिशन कौन सा है G20 शिखर सम्मेलन 2023 का जो कि भारत में हो रहा है? अठारहवां। थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछी भी जा चुकी है कई एग्जामों में। थीम क्या है 2023 की G20 शिखर सम्मेलन की? वो है वासुदेवा कुटुंबकम। इंग्लिश में हम बोलेंगे one earth one family one future. Next question करते हैं, भारत में G20 शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, नई दिल्ली के फ्रेंड जो भारत मंडपम है यहाँ पर G20 सम्मेलन 2023 का आयोजन हुआ है। फ्रेंड्स, ये है फोटो भारत मंडपम कहाँ पर है? नई दिल्ली में। डिटेल में समझते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 26 जुलाई को भारत मंडपम का उद्घाटन किया था। भारत मंडपम देश का सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर है। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारत मंडपम जो कि कहाँ पर है? नई दिल्ली में। जी भारत मंडपम में G20 शिखर सम्मेलन 2023 के आयोजन स्थल पर 28 फुट ऊंची किसकी प्रतिमा स्थापित की गई है? फ्रेंड्स, यहाँ पे आप फोटो से देख सकते हो कि ये जो भारत मंडपम है ना, भारत मंडपम जहाँ पे G20 शिखर सम्मेलन हो रहा है 2023 का, यहाँ पर किसकी प्रतिमा स्थापित की गई है? तो सही आंसर क्या होगा? Option B, Natarajan.
डिटेल में समझते हैं, नटराजन की मूर्ति 19 टन की है और अष्ट धातु यानी कि आठ धातुओं से बनी हुई है। ये आठ धातु कौन-कौन से हैं? सोना, चांदी, सीसा, तांबा, टिन, पारा, लोहा और जस्ता। यह मूर्ति तमिलनाडु के स्वामीमलाई जिले में के प्रसिद्ध मूर्तिकार देव सेनापति सतपति के पुत्रों द्वारा बनाई गई थी। फिर साथ साथ में ना मैं आपको ना हर क्वेश्चन और हर क्वेश्चन का जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है वो इंग्लिश में भी बता रहा हूँ, ताकि फ्रेंड्स कभी-कभी क्या होता है ना, कुछ कुछ वर्ड्स जो होते हैं ना वो हिंदी में क्लियर नहीं होते, इंग्लिश में क्लियर हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए दोनों मीडियम के स्टूडेंट, हिंदी मीडियम के स्टूडेंट, इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट, दोनों के लिए ये वीडियो काफ़ी यूज़फुल है। नया इनिशिएटिव मैंने आप सभी के लिए ये स्टार्ट करा है अपनी हर वीडियो में। अगला क्वेश्चन करते हैं, G20 समूह की स्थापना कब हुई थी? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, वर्ष 1999 में। 1999 में फ्रेंड्स G20 समूह की स्थापना हुई थी। डिटेल में हम समझते हैं, G20 समूह की स्थापना वर्ष 1999 में सात देशों America, Britain, Canada, Germany, France, Japan और इटली के विदेश मंत्रियों द्वारा की गई थी। और फ्रेंड्स आपको मैं ये भी बताना चाहता हूँ कि जो भारत है ना, ये G20 का सदस्य देश कब बना, अगर आपसे एग्जाम में पूछ लें तो 1999 में बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं, वर्ष 2024 में G20 शिखर सम्मेलन के 19वें संस्करण की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? देखो फ्रेंड्स, मैंने आपको ये बताया कि जो 18वां संस्करण है, ठीक है, जो कि 2023 में हो रहा है, कहाँ पर हो रहा है? ये हो रहा है भारत में। लेकिन इसका जो अगले वाला संस्करण होगा, 19वां एडिशन होगा, ठीक है, 2024 में होगा। ये कहाँ पर होगा, ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, ब्राज़ील देश में। ये आपने ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है ना फ्रेंड्स, वो भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे एग्जाम में ये पूछ लें कि पहला G20 शिखर सम्मेलन कब हुआ था, तो पहला G20 शिखर सम्मेलन हुआ था वर्ष 2008 में। कब? 2008 में। यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है कहाँ पर हुआ था, वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें फ्रेंड्स, ठीक है, देखो मैंने आपको एक बार मैं आपको मैं टाइमलाइन से चीज़ें समझाता हूँ। 18वां संस्करण हो रहा है भारत में, कहाँ पर? भारत में। और क्वेश्चन में था कि 19वां संस्करण कहाँ पे हो रहा है, मतलब अगले वाला कहाँ पे हो रहा है, ब्राज़ील में, ठीक है। ये चीज़ें आपको समझ में आ गई। अब देखो जो भारत से, भारत में जो अठारहवां, इससे पिछला वाला जो हुआ था 2000 कब, 22 में, तो ये क्वेश्चन में पूछा गया है कि ये हुआ था सत्तरवां G20 शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ था, इंडोनेशिया में। तो आपको ना पहला वाला, प्रेजेंट वाला, अगले वाला और पिछले वाला भी पता होना चाहिए, वो चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे समझा दी। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, G20 का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, G20 का फ्रेंड्स कोई भी मुख्यालय नहीं है, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, G20 के सदस्य में शामिल हैं। सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, 19 देश और यूरोपियन संघ। देखो फ्रेंड्स, ये जो G20 है ना, इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ग्रुप ऑफ 20 होता है, ठीक है। ये आप देख रहे हो ग्रुप ऑफ G20 है, फुल फॉर्म है ग्रुप ऑफ 20। तो आपके दिमाग में ना एक ही चीज़ क्लिक हो रही होगी बार बार कि G20 है मतलब कि 20 देशों का समूह होगा, लेकिन 20 देश नहीं है इसमें, इसमें है 19 देश और एक है यूरोपियन संघ, ठीक है। ये आपको चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अब देखो फ्रेंड्स, मैंने ना आप सभी के लिए एक ट्रिक लेकर आ गया हूँ कि ये जो 19 देश हैं G20 के, ठीक है, तो आपको देश के नाम तो पता होने ही चाहिए, क्योंकि अब देखो ये टॉपिक भी ट्रेंडिंग हो गया हुआ है और एग्जाम में तो डायरेक्टली पूछ लेंगे, बताओ निम्नलिखित में से कौन सा देश जो है वो G20 का सदस्य देश नहीं है। तो आपको तभी ये आंसर सही कर पाओगे अगर आपको 19 देश जो हैं उनके बारे में पता होगा। तो मैंने क्या किया, मैंने आप सभी के लिए ट्रिक लेकर आ गया हूँ कि G20 में जो भी शामिल देश हैं उनकी ट्रिक लेकर आ गया हूँ छोटी सी, ठीक है। ये ट्रिक आपके लिए काफ़ी यूज़फुल है और आपको समझने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। तो ट्रिक क्या है हमारे पास, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में काम करती है। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे जो सीता है किसी लड़की का नाम है, ठीक है। तो गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में काम करती है, ये ट्रिक आपको याद रखना है। अब ये जो 19 देश हैं यहाँ से कैसे निकलेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं गुरु की। गुरु को मैंने लिखा है ब्लू कलर में, तो जी से क्या होगा, जर्मनी होगा, यू से होगा यूएसए, are से होगा रशिया, यू से होगा यूनाइटेड किंगडम यानी कि ब्रिटेन, ठीक है। तो आपको पता लग गया गुरु से चार देश कौन से निकले। अब हम बात करते हैं जी की। जी है यहाँ पे, जी से क्या होगा जापान, आई से होगा इंडिया, यानी कि गुरु जी का भी मतलब पता लग गया। अब यहाँ पे वर्ड आया है सीता, जो कि किसी एक लड़की का नाम है, तो सीता से एस निकलेगा सऊदी अरबिया, आई से निकलेगा इंडोनेशिया, टी से निकलेगा तुर्की और ए से निकलेगा ऑस्ट्रेलिया। I hope आपको इस वर्ड का मतलब भी पता लग गया होगा। अब आता है वर्ड अगला अब, ए से निकलेगा अर्जेंटीना, बी से निकलेगा ब्राज़ील। अब नेक्स्ट वर्ड है एसएससी। एसएससी में एस से निकलेगा साउथ अफ्रीका, इस एस से निकलेगा साउथ कोरिया और ये सी से निकलेगा कनाडा। अब आ गया हमारा एफसीआई। इस वर्ड में जो एफ है वो है निकलेगा फ्रांस, सी से चाइना, आई से इटली। अब नेक्स्ट है एम ई, एम से मैक्सिको, ई से European Union. I hope friends ये ट्रिक आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। फिर से बता देता हूँ, गुरुजी सीता अब एसएससी एफसीआई में काम करती हैं। फ्रेंड्स ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता दिया G20 के बारे में। अब देखो फ्रेंड्स, अगर आप ना एक सीरियस स्टूडेंट हो, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो ये तो एक क्वेश्चन जो आपको करवाए, एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी, ये इंपॉर्टेंट तो था ही। अब ना G20 के, की ना कुछ मीटिंग्स हुई हैं इंडिया में, ठीक है। ये जो मेन मीटिंग हुई है ना, हो रही है अभी 9 सितंबर को, ठीक है। इससे पहले बहुत सारी मीटिंग्स हुई हैं, तो वो मैं आपको सभी करवा देता हूँ। इसमें से क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को एग्जाम में मिलेगा।
फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत में आयोजित पहली G20 शेरपा बैठक की मेजबानी किस शहर ने की है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, उदयपुर शहर। उदयपुर शहर राजस्थान का है, यहाँ पर पहली G20 शेरपा बैठक का आयोजन किया गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि शेरपा क्या होता है, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन में किसी देश की ओर से शामिल होने वाले व्यक्तिगत प्रतिनिधि को शेरपा कहा जाता है। और इस बैठक की अध्यक्षता किसने करी है? अमिताभ कांत ने। और ये है भारतीय शेरपा। डबल स्टार मार्क कर लीजिए। तो अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाए कि G20 शिखर सम्मेलन 2023 में भारतीय शेरपा कौन है? अमिताभ कांत हैं। और आपको बताना चाहता हूँ, पहली बैठक जो हुई थी वो तो हुई थी उदयपुर में। दूसरी बैठक जो हुई है फ्रेंड्स वो हुई है कुमारकॉम केरल, कुमारकॉम शहर जो कि है केरल में, और ये आपने ध्यान रखना है। और तीसरी बैठक कहाँ पे हुई है? हम्पी कर्नाटक में। चौथी बैठक हरियाणा में आयोजित की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। G20 देशों के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, बेंगलुरु कर्नाटक में। बैठक की अध्यक्षता करी है निर्मला सीतारमन और सह अध्यक्षता करी है भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर शक्तिकांत दास ने। वहीं अगर हम बात करें दूसरी बैठक तो वो हुई है वॉशिंगटन डीसी में। तीसरी बैठक गांधीनगर गुजरात में। ये बात हो रही थी G20 देशों के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की पहली बैठक वो हुई है बेंगलुरु में, दूसरी बैठक वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में, तीसरी बैठक गांधीनगर गुजरात में। फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा हो ना कि सभी क्वेश्चन एग्जाम ओरिएंटेड हैं। अगर आप ये पूरा वीडियो देख लेते हो एग्जाम में आपको इससे बाहर एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको रवि सर की वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट पसंद आ रहा है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगती है, ठीक है फ्रेंड्स। और आप ना हमारा Current affairs का चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, जिसका नाम है Current affairs बाय रवि। इस यूट्यूब की चैनल, इस वीडियो के बाद आप जरूर सब्सक्राइब करना इस चैनल को, current affairs by Ravi. Daily current affairs पढ़ने के लिए साथ में ही पॉलिटी ज्योग्राफी की सीरीज़ भी यहाँ पे स्टार्ट करी हुई है मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 2022 में G20 इंडिया की पहली विकास कार्य समूह बैठक की मेजबानी किस शहर ने की है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, मुंबई शहर ने। यह आपने ध्यान रखना है। और वहीं अगर हम बात करें दूसरी विकास कार्य समूह बैठक कहाँ पर हुई है? केरल के कुमारकॉम में। और तीसरी कार्य समूह की बैठक हुई है गोवा राज्य में। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। 2022 में भारत की G20 प्रेसिडेंसी के तहत पहली G20 framework working group की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बेंगलुरु कर्नाटक में। वहीं अगर हम बात करें दूसरी बैठक कहाँ पर हुई है? चेन्नई में। तीसरी बैठक हुई है कोची में। चौथी बैठक हुई है रायपुर में। अगला क्वेश्चन, भारत की अध्यक्षता में पहली G20 संयुक्त वित्त और स्वास्थ्य मंत्री स्तरीय बैठक की अध्यक्षता किसने की है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। मनसुख मंडाविया जो कि स्वास्थ्य मंत्री हैं हमारे देश के, निर्मला सीतारमन जी जो कि हमारे देश की वित्त मंत्री हैं।
अगला क्वेश्चन 2023 में वित्तीय समावेशन पर G20 समूह की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, कोलकाता में। ये आपने ध्यान रखना है। वहीं अगर हम बात करें दूसरी बैठक हुई है हैदराबाद में, तीसरी बैठक हुई है बाली इंडोनेशिया में। फ्रेंड्स, एक एक क्वेश्चन जो आपको करवा रहा हूँ ना, एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन 2023 में भारत की अध्यक्षता में G20 के तहत पहली अवसंरचना कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? फ्रेंड्स, यहाँ बात हो रही है फर्स्ट इंफ्रास्ट्रक्चर वर्किंग ग्रुप की मीटिंग की। तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, पुणे, महाराष्ट्र में। और वहीं अगर हम बात करें दूसरी भी बैठक कहाँ पे हुई है? विशाखापत्तनम में। तीसरी बैठक हुई है ऋषिकेश में। अगला क्वेश्चन 2023 में भारत में G20 health working group की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, तिरुवनंतपुरम, केरल में। वहीं अगर हम बात करें दूसरी बैठक हुई है गोवा में, तीसरी बैठक हैदराबाद में, चौथी बैठक गांधीनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन 2023 में G20 अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संरचना कार्य समूह की पहली बैठक किस शहर में आयोजित की गई है? इस क्वेश्चन में फ्रेंड्स बात बोला गया है कि international financial structure working group की जो पहली मीटिंग है ये कहाँ पर हुई है? आंसर होगा ऑप्शन सी, चंडीगढ़ में। और वहीं अगर हम बात करें दूसरी बैठक कहाँ पे हुई है? पेरिस में। तीसरी बैठक गोवा में। अगला क्वेश्चन 2023 में G20 पर्यटन कार्य समूह और पर्यटन मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, गोवा में। ये आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन 2023 में G20 education working group की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, चेन्नई में। और वहीं अगर हम बात करें G twenty education working group की दूसरी बैठक कहाँ पर हुई है? अमृतसर में। तीसरी बैठक हुई है भुवनेश्वर में और चौथी बैठक जो हुई है वो हुई है पुणे में। नेक्स्ट क्वेश्चन 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के अंतर्गत रोजगार कार्य समूह की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जोधपुर, राजस्थान में। रोजगार कार्य समूह की दूसरी बैठक गुवाहाटी, असम में हुई है। रोजगार कार्य समूह की तीसरी बैठक जिनेवा, स्विट्जरलैंड में हुई है और रोजगार कार्य समूह की जो चौथी बैठक है ये इंदौर में हुई है। अगला क्वेश्चन करते हैं। 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के तहत पहली एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, बेंगलुरु, कर्नाटक में। डिटेल में अब हम समझते हैं, दूसरी एनर्जी ट्रांजिशन वर्किंग ग्रुप की बैठक गांधीनगर में हुई है, तीसरी हुई है मुंबई में, चौथी हुई है गोवा में। अगला क्वेश्चन, भारत की G20 अध्यक्षता के हिस्से के रूप में पहली टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की बैठक 2023 कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, कच्छ, गुजरात में।
और वहीं अगर हम बात करें दूसरी टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की बैठक हुई है सिलीगुड़ी सिलीगुड़ी और दार्जिलिंग में। तीसरी टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की बैठक हुई है श्रीनगर में, चौथी हुई है गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 2023 में G20 इंडिया की पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह की पहली बैठक की मेजबानी किस शहर ने की है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, बेंगलुरु शहर ने। और वहीं अगर हम बात करें पर्यावरण और जलवायु स्थिरता कार्य समूह की दूसरी बैठक कहाँ पर हुई है? गांधीनगर में। तीसरी बैठक हुई है मुंबई में। चौथी बैठक हुई है चेन्नई में। अगला क्वेश्चन 2023 में G twenty digital innovation alliance शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ हुआ है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत पहली डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, लखनऊ, उत्तर प्रदेश में। डिटेल से समझते हैं, दूसरी डिजिटल इकोनॉमी वर्किंग ग्रुप की बैठक हुई है हैदराबाद में, तीसरी हुई है पुणे में। नेक्स्ट क्वेश्चन G20 संस्कृति कार्य समूह की पहली बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, खजुराहो, मध्य प्रदेश में आयोजन किया गया है G20 संस्कृति कार्य समूह की पहली बैठक। डबल स्टार मार्क कर लीजिए एग्जाम के लिए। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं, इसकी थीम है protection and resolution of cultural property. वहीं अगर हम बात करें संस्कृति कार्य समूह की दूसरी बैठक कहाँ पर हुई है? भुवनेश्वर में। तीसरी बैठक हुई है हम्पी, कर्नाटक में। फ्रेंड्स, ये जो था ना संस्कृति वाला क्वेश्चन, ये एग्जाम के लिए ना आप डबल स्टार मार्क कर लीजिए। और फ्रेंड, इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ कि जो रवि सर की जो पेड पीडीएफ है उसकी वेबसाइट लॉन्च हो चुकी है। यहाँ पे आपको शो हो रहा होगा W W W dot Ravi books P D F dot com. Friends, यहाँ पे ना मैंने ना जो भी Current affairs की पीडीएफ होती है, पॉलिटी की पीडीएफ, हिस्ट्री की पीडीएफ यहाँ पे आपको मिल जाएगी। मतलब आपके रवि सर ने ना बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी पीडीएफ में। और फ्रेंड्स, अगर आपको ना इस टॉपिक का ना टेस्ट लगाना है बाद में, तो आपको क्या करना है, आपको ना हमारी जो एप्लीकेशन है जिसका नाम है Ravi study I Q G K, उसे आप ज़रूर इंस्टॉल कर लें अपने फ़ोन में। ठीक है, मोबाइल एप्लीकेशन है ये, यहाँ पे आप हर टॉपिक का टेस्ट लगा सकते हो। अगला क्वेश्चन, 2023 में G20 विदेश मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, नई दिल्ली। और बैठक की अध्यक्षता किसने करी? डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, जो कि हमारे देश के विदेश मंत्री हैं। अगला क्वेश्चन, 2023 में भारत की अध्यक्षता में G20 की पहली एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, गुरुग्राम, हरियाणा में। और वहीं अगर हम बात करें दूसरी एंटी करप्शन वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ हुई है? ऋषिकेश, उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत पहली सस्टेनेबल फाइनेंस वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? आंसर होगा ऑप्शन बी, गुवाहाटी, असम में। और दूसरी सस्टेनेबल फाइनेंस वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ पर हुई है? उदयपुर में। तीसरी हुई है महाबलीपुरम, तमिलनाडु में।
2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत पहली व्यापार और निवेश कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, मुंबई में। और वहीं अगर हम बात करें दूसरी व्यापार और निवेश कार्य समूह की बैठक हुई है बेंगलुरु में, तीसरी हुई है केवड़िया गुजरात में, चौथी हुई है जयपुर में। फ्रेंड जो पहली वाली होती है वो एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो आखिरी वाली है ये भी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं आपको हर एक क्वेश्चन डिटेल में करा रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत कृषि कार्य समूह की पहली कृषि प्रतिनिधि बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी, इंदौर, मध्य प्रदेश में। और वहीं अगर हम बात करें कृषि कार्य समूह की दूसरी कृषि प्रतिनिधि बैठक कहाँ पर हुई है? चंडीगढ़ में। तीसरी कृषि प्रतिनिधि बैठक हुई है हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में G20 देशों की कला प्रदर्शनी का आयोजन कहाँ हुआ है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, पटना, बिहार में। और इसकी थीम क्या थी? टुगेदर we art. अगला क्वेश्चन करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अगस्त 2023 में G20 महिला सशक्तिकरण मंत्री स्तरीय सम्मेलन को कहाँ संबोधित किया है? आंसर होगा ऑप्शन ए, गांधीनगर, गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, 2023 में भारत की अध्यक्षता में तीसरी G20 भ्रष्टाचार विरोधी कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, कोलकाता में। अगला क्वेश्चन, भारत 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत पहली आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी, गांधीनगर, गुजरात में। दूसरी आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की बैठक हुई है मुंबई में और तीसरी हुई है चेन्नई में। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने G twenty engagement group civil twenty शिखर सम्मेलन 2023 का उद्घाटन कहाँ किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, जयपुर, राजस्थान में। अगला क्वेश्चन, 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत श्रम एवं रोजगार मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? आंसर होगा ऑप्शन बी, इंदौर, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत ऊर्जा मंत्रियों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, गोवा में। भारत की G20 अध्यक्षता के तहत पहली महिला ट्वेंटी यानी कि डब्ल्यू ट्वेंटी बैठक कहाँ आयोजित हुई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर होगा ऑप्शन डी, महाराष्ट्र के संभाजी नगर में। और वहीं अगर हम बात करें कि डब्ल्यू ट्वेंटी यानी कि महिला ट्वेंटी G20 के तहत एक आधिकारिक जुड़ाव समूह है जिसे 2015 में तुर्की की अध्यक्षता के दौरान स्थापित किया गया था। थीम क्या है इसकी? Pursuit of gender equality, equity and dignity for women led development. अगला क्वेश्चन, 2022 में भारत की G20 अध्यक्षता में वित्त एवं केंद्रीय बैंक के उप प्रमुखों की पहली बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, बेंगलुरु, कर्नाटक में। बैठक की अध्यक्षता करी है वित्त मंत्रालय और भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नरों ने।
नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता में साइंस ट्वेंटी एंगेजमेंट ग्रुप की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए लक्षद्वीप में। नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है कि हमारी जो पेड पीडीएफ की वेबसाइट है जिसका नाम है www.ravibooksPDF.com, ये लॉन्च हो चुकी है। आपको गूगल पे जाके सर्च करना है। यहाँ पे फ्रेंड्स आपको हमारी Current Affairs की पीडीएफ, साथ में ही जीके की पीडीएफ हर सब्जेक्ट की, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, कंप्यूटर की मिल जाती है। और इसी के साथ हमारी एक मास्टर पीडीएफ भी है पच्चीस हज़ार जीके वाली, तो इस पीडीएफ को आप ज़रूर बाय कर लेना। एग्जाम में आपको 95% से ज़्यादा क्वेश्चन डायरेक्टली देखने को मिलेंगे इस पीडीएफ से, मतलब आपका जीके का Current Affairs का मैंने टेंशन खत्म कर दिया, ठीक है। आपके रवि सर ने बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी पीडीएफ में। और इसी के साथ फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो का नोट्स चाहिए या आपको टेस्ट लगाना है तो हमारी एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना। हमारी एप्लीकेशन है Ravi study I Q G के नाम से, आपको प्ले स्टोर से मिल जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, G20 का research and innovation initiative gathering सम्मेलन 2023 कहाँ आयोजित हुआ है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए धर्मशाला, हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में भारत की G20 अध्यक्षता के तहत कृषि प्रमुख वैज्ञानिकों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए वाराणसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में G20 देशों के संसद अध्यक्षों का पी ट्वेंटी सम्मेलन 2023 किस देश में आयोजित हुआ है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी भारत में। आयोजन स्थल मुंबई था इसका। अगला क्वेश्चन, भारत के किस शहर को भारत की G20 presidency के तहत you twenty cycle की मेजबानी के लिए चुना गया है? सही आंसर होगा option B Ahmedabad. Next question, G twenty देशों के विकास मंत्रियों की बैठक की मेजबानी किस भारतीय किस भारतीय शहर ने की है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए वाराणसी। अप्रैल 2023 में भारत की G20 की अध्यक्षता के दौरान G20 कार्यक्रम की मेजबानी किस केंद्र शासित प्रदेश ने की है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी लद्दाख। 2023 में G20 सशक्तिकरण की पहली बैठक का आयोजन का आयोजन कहाँ हुआ है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी आगरा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, केंद्र सरकार ने बिजनेस ट्वेंटी इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी एन चंद्रशेखरन को। अगला क्वेश्चन है हमारा, 2023 के G20 सम्मेलन में भारतीय शेरपा कौन है? सही आंसर होगा option C Amitabh Kant. Friends ये है फोटो अमिताभ कांत जी की। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के सिविल ट्वेंटी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए अमृतानंदमयी देवी, जिनको कि अम्मा के नाम से भी जाना जाता है। फ्रेंड्स ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है अब, ठीक है। अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि G20 सदस्य सम्मेलन में आमंत्रित सदस्य देश और उनके राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन हैं, ठीक है। जापान के प्रधानमंत्री हैं फुमियो किशिदा जापान की तरफ से, इटली की प्रधानमंत्री जॉर्जिया मेलोनी, अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन, इंडोनेशिया के राष्ट्रपति जोको विडोडो, ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री एंथोनी अल्बानीज, दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति सिरिल रामाफोसा, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक, चीन के प्रधानमंत्री ली कियांग, फिर इनके राष्ट्रपति जो है शी जिनपिंग वो नहीं आए तो चीन के प्रधानमंत्री आए हैं ली कियांग, फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन और कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो, ये आपने ध्यान रखना है। और वहीं अगर हम बात करें ब्राज़ील के राष्ट्रपति लुइस इनासियो लूला दा सिल्वा, ठीक है, और सऊदी अरब के प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान, जर्मन के चांसलर ओलाफ स्कोल्स, तुर्की के राष्ट्रपति रेसेप तेयप एर्दोगन और दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति यू सुक योल। फ्रेंड्स, ये वीडियो कंप्लीट हो चुकी है। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको वीडियो कैसी लगी है। फ्रेंड्स, और इस वीडियो का अगर टेस्ट लगाना है तो एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लेना, Ravi study I Q G के नाम से है, प्ले स्टोर पर आपको मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे जाके आप इस वीडियो का टेस्ट लगा सकते हो। और साथ में ही फ्रेंड्स आपको बताना चाहता हूँ कि रवि सर की जो जीके की Current affairs की पीडीएफ है, हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है, वो भी लॉन्च हो चुकी है, ठीक है। तो वेबसाइट है W W W dot Ravi books P D F dot com, यहाँ पे विजिट करके आप Current affairs की पीडीएफ बाय कर सकते हो। एप्लीकेशन को जरूर इंस्टॉल कर लेना। और फ्रेंड्स, जो हमारी जीके की पीडीएफ है ना, वो हर एग्जाम के लिए काफ़ी यूज़फुल है। ग्यारह हज़ार क्वेश्चन वाली, साथ में ही पच्चीस हज़ार क्वेश्चन वाली आपको यहाँ पे मिल जाएगी, ठीक है। तो अब दो क्वेश्चन का टेस्ट लगा लीजिए, आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए आप। G20 शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की है? चार ऑप्शन है आपके पास। दूसरा क्वेश्चन है, भारत मंडपम में G20 सम्मेलन 2023 के आयोजन स्थल पर 28 फुट ऊंची किसकी प्रतिमा स्थापित की गई है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी आपने ये भी ज़रूर बताना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो कंटेंट और आपके रवि सर की मेहनत पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक भी दें कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगती है। मिलते हैं फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.